हेलो गाइस, हाय, स्वागत आपका एक और जबरदस्त वैल्यूएबल वीडियो में। आज इस वीडियो के अंदर ना हम सीखने वाले हैं एक ऐसे निच के बारे में जो कि सोने की खदान है। Yes, you heard that right guys, gold mine है ये स्टोरी। आपको पता है, खासकर अगर मैं बात करूं हिंदी स्पीकिंग लैंग्वेजेस में, जो हिंदी भाषी है वो स्टोरी जो ढूंढते हैं ना, उसके अंदर सच में इतना पोटेंशियल है कि अगर आज मैंने जो बता दिया और ये आपने करना शुरू कर दिया तो आप बहुत जबरदस्त अपना एक ब्लॉगिंग करियर बना लोगे। I bet on it, I bet on it, क्योंकि आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं क्या होने वाला है। गाइस देखो, आज इस वीडियो के अंदर मैं स्टोरी निच पे ये चीजें कराने वाला हूं। नंबर वन, स्टोरी का मैं आपको पोटेंशियल दिखाऊंगा कि कितने लोग गूगल पे इसको सर्च करते हैं, इस पे जो रैंक कर रहा है उसका कॉम्पिटिटिव एनालिसिस दिखाऊंगा ताकि आप उसको चोरी कर पाओ अपने पोटेंशियल के लिए। वो जो जो कर रहा है आप एग्जैक्टली चोरी कर लेना, वर्ड भी मैं चोरी ही यूज कर रहा हूं। और थर्ड मैं सिखाऊंगा कि इस टाइप की स्टोरी को क्रिएट कैसे करें, नो मैटर आप एक अच्छे स्टोरी टेलर है या नहीं है, बिल्कुल भी नहीं। मैं आपको क्रिएट करने के लिए दो एआई टूल्स के बारे में आज बताऊंगा, जिसमें एक स्टोरी क्रिएट करेगा और एक विजुअलाइजेशन क्रिएट करेगा उस स्टोरी का। डोंट वरी गाइज, आज इतना स्ट्रांग ये सब्जेक्ट है कि इसमें आपको काम करने में भी मजा आएगा और आपके पास ताबड़तोड़ इसका एक स्कोप होगा, क्योंकि इसका जो ट्रैफिक है मैं अगर आपको दिखाऊं तो आप हैरान से कम कुछ नहीं होने वाले। मैं मान लेता हूं कि आप बोलोगे कि स्टोरी अगर इतना पॉपुलर है तो इसमें तो अच्छा खासा कंपटीशन होगा। गाइस बिल्कुल इस पे कंपटीशन होगा, क्यों नहीं होगा, लेकिन मैं जिस स्कोप को आज आपको दूंगा ना उसके अंदर मैंने ऑलरेडी आप लोगों ने रिसर्च कर लिया है। टेलीग्राम चैनल पे मेरा ऑलरेडी उसका कीवर्ड लिस्ट चला गया है। कौन सा कीवर्ड लिस्ट पहले आप बताओ, टेलीग्राम आपने ज्वाइन किया है नहीं किया? डिस्क्रिप्शन पर जाओ जल्दी से, कीवर्ड ऑलरेडी चला गया है। कौन सा? जिस पे कोई कंपटीशन ही नहीं है और हाई वॉल्यूम, हाई वॉल्यूम ऊपर से मेरे वो गोल्डन फोर फिल्टर्स, जिसके बाद तो रैंक कोई बच्चा भी कर जाएगा, वो फोर फिल्टर गोल्डन रूल के लगा के मैंने आप लोगों को स्टोरी के ऊपर लिस्ट ऑलरेडी टेलीग्राम पे दे दिया है। अब मैं इस लिस्ट पे आपको वर्क कैसे करना है उसके ऊपर पूरा प्रैक्टिकल अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे ले जाके दिखाने वाला हूं। तो अगर आज इस सेशन में आप विदाउट पेशेंस को लूज करें रह गए ना, क्योंकि डिटेल में होने वाला है ना, तो डिटेल में बहुत सारी चीजें बहुत लोगों को पसंद नहीं आती। लोगों को लगता है मुझे बिल्कुल अभी घोड़े पे बिठा दो और अभी शादी करा दो मेरी, मुझे नहीं जाना मंडप तक। तो वैसे भी लोग हैं, मैं उन लोगों को जयराम जी के बोल के बोलना चाहूंगा, भाई आपकी मर्जी। बाकी उन लोगों के लिए मैं पूरा वीडियो लंबा बनाऊंगा जिनको डिटेल में पढ़ना है, क्योंकि डिटेल में ही उनको समझ आता है। तो वीडियो बिल्कुल डिटेल में है, अच्छा खासा एक एक पैरामीटर का ध्यान रखा है, जरूर देखना और करना स्टार्ट कर देना, जो कि सबसे बड़ी बात होती है। तो चलो guys, without wasting any more time आज शुरू करते हैं स्टोरी इस निच को कैसे खाया जाए in my computer screen. So guys, आप और मैं आ गए हैं मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पे और यहाँ पर अब आपको दिख रहा है कि मैंने कुछ टैब्स ओपन रखे हैं। यही सारे टैब्स हैं जो कि आपको भी ओपन करने हैं और आपको भी इनमें एज इट इज काम करना है, जो कि डिटेल में मैं आप लोगों के साथ आज शेयर करने वाला हूं। नंबर वन, सबसे पहले मैंने सेमरश के अंदर कीवर्ड मैजिक टूल का टैब ओपन कर रखा है, दैट इज नंबर वन। सेकंड, मैंने उस पर्टिकुलर साइट को ओपन कर रखा है जो साइट नंबर वन पे रैंक कर रहा है मेरे उस कीवर्ड पे जिस कीवर्ड पे आज मुझे काम करना है। थर्ड टैब, मैंने सेमरश का ही डोमेन ओवरव्यू में एग्जैक्ट यूआरएल का एक एक्सट्रैक्शन एनालिटिक्स ओपन कर रखा है कि जो ये वेबसाइट रैंक कर रही है इसका पूरा एनालिटिक्स मुझे मिल जाए, ताकि मैं अपने कंपेटिटर के बारे में जितना जानूंगा उतना ही बेहतर उससे अच्छा परफॉर्म कर पाऊंगा उसको आउट रैंक करने के लिए। फोर्थ टैब जो मैंने ओपन कर रखा है वो है my all time favourite which is chat GPT. इस पे बहुत सारी वीडियोस मेरी इस चैनल पे है, जाके जरूर देखना, बहुत डिटेल में मैंने वीडियो बनाया है। Fifth tab which is the next AI of the era, मैं फैन हो गया हूं और इसका यूज मैंने लाइफ टाइम के लिए अपने टूल्स के अंदर मेरे टूल्स आर्सेनल पे मैंने इसको रख दिया है। मतलब ये अब मेरे तरकश के तीर हैं ये सारे एआई टूल्स। ये है मिड जर्नी का डिस्कॉर्ड सर्वर जो कि मैं आज यूज करने वाला हूं, और एक कैनवा जिसमें मैं थोड़ी बहुत एडिटिंग कर लूंगा, और फाइनली मेरा डॉक फाइल जिसके अंदर मैं आज इस स्टोरी को बनाने वाला हूं। तो आप देख सकते हैं मैंने इस स्टोरी को बनाना स्टार्ट कर दिया है। कैसे, थोड़ी झलक देख लेते हैं। जिसके अंदर आप देख रहे हो थोड़े बहुत आपको टेक्स्ट दिख रहे हैं, फिर थोड़ा इमेज दिख रहा है, इस तरीके से थोड़ा ही बहुत मैंने अभी इसको स्टार्ट किया है, जस्ट मैं आप लोगों को समझा पाऊं। जैसे एक छोटी लड़की है, एक बार एक छोटी सी लड़की मिया नाम की थी। मिया हमेशा एक शानदार खिलाड़ी थी, लेकिन एक दिन उसे एक खेल के दौरान एक भयानक चोट लग जाती है, फिर वह बहुत ज्यादा बुरी तरीके से गिर जाती है और उसको तुरंत अस्पताल भेजा गया। तो आप देख रहे हो कि मैं किस तरीके से एक स्टोरी बना रहा हूं और उस स्टोरी के साथ साथ मैं उस इमेजेस को भी बनाता हुआ चल रहा हूं जो कि उस टाइम पे उसकी जरूरत है। क्यों? तो अभी गेम तो शुरू हुआ है दोस्त, अभी जल्दी से आप देखो कि आज मैं आपको क्या सिखाने वाला हूं। तो चलो आप डिटेल में स्टार्ट करते हैं। ये था एक ओवरव्यू जिसके अंदर मैं आपको टैब्स और जो मैं टूल्स वगैरह यूज करूंगा उसका मैंने आपको एक व्याख्या कर दिया है। अब चलते हैं बिल्कुल डिटेल में। सबसे पहले द फर्स्ट टैब जिसके अंदर आज का जो मेरा मेन फोकस रहेगा वो है स्टोरी कीवर्ड। गाइस मैं स्टोरी दुनिया को सुनाना चाहता हूं जिस स्टोरी से मेरी जनता मेरे वेबसाइट तक आएगी और मुझे उससे अर्निंग होगी। वो अब डिफरेंट डिफरेंट तरीके से, उसके लिए मैं गूगल एडसेंस का इस्तेमाल कर सकता हूं, मैं स्पेस सेलिंग का इस्तेमाल कर सकता हूं, मैं एफिलिएट मार्केटिंग का इस्तेमाल कर सकता हूं। वो बहुत सारे तरीके हो जाएंगे, बस आपको खाली ट्रैफिक में फोकस करना है। अब जैसे मैंने यहां पर स्टोरी लिखा, आप देख रहे हो स्टोरी लिखने के बाद मैंने यहां पर कुछ फिल्टर्स लगाए गाइस। स्टोरी के बाद कौन से कौन से फिल्टर, सबसे पहले मेरा वॉल्यूम का फिल्टर है, केडी का फिल्टर है, इंक्लूड कीवर्ड, एक्सक्लूड कीवर्ड, ये चार फिल्टर बहुत जरूरी थे गाइस। और वो चार फिल्टर्स कौन से हैं जल्दी से मैं आपको दिखा देता हूं, लेकिन उससे पहले आप ये देख लो, जब मेरे ये चार फिल्टर लग गए ना, अब मेरे पास वो कीवर्ड्स आ गए जिनमें कम से कम एक मिलियन से ज्यादा ट्रैफिक है और 392 टोटल कीवर्ड्स है जिन पे मैं अगर काम करूंगा तो मैं आराम से रैंक कर जाऊंगा, क्योंकि ये सारे कीवर्ड जो है ये लो कॉम्पिटिटिव कीवर्ड है और इसी का ही मैंने फिल्टर लगाया है। अब फटाफट से एक काम करो, अगर आपको ये 392 कीवर्ड्स चाहिए अभी के अभी, तो मैंने इसको डाउनलोड ऑलरेडी कर लिया है और मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पे इसको पब्लिक कर दिया है। अगर आप चाहो तो जल्दी से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो, इस कीवर्ड लिस्ट को डाउनलोड कर लो और इस पे काम स्टार्ट कर दो। That is the number one way. Second तरीका यह है कि मैंने डिस्क्रिप्शन में ना Semrush का 14 डेज का फ्री ट्रायल प्रो वर्जन का दे दिया है। जल्दी से जाओ, लिंक क्लिक करो और अपना एक Semrush का अकाउंट बना लो। फर्स्ट टाइम के लिए आपसे वो कार्ड मांगेगा, लेकिन चार्ज बिल्कुल नहीं होगा, उसमें जीरो चार्ज होगा। 14 डेज बाद अगर आप इसको कंटिन्यू नहीं करना चाहते तो आप बंद करवा देना, लेकिन 14 डेज के अंदर मैं आपको बोल रहा हूं आप इतने सारे कीवर्ड्स रिसर्च कर लोगे जिसमें आप मेरी डिपेंडेंसी क्या, किसी के ऊपर आप डिपेंड ही मत रहो ना, आप अपने कीवर्ड्स खुद के निकालते रहो, जो तरीका मैं आज यहां पर बता रहा हूं। चलो अब मैं आपको जल्दी से वो फिल्टर्स दिखा देता हूं कि वो फिल्टर्स क्या-क्या होने वाले हैं। नंबर वन फिल्टर, सबसे पहले मैं चाहता हूं कि मैं उन्हीं कीवर्ड्स को इस लिस्ट के अंदर लाऊं जो कि कम से कम 500 का सर्च वॉल्यूम मंथली रखते हैं। क्वाइट ऑब्वियस, 500 से नीचे का अगर ट्रैफिक किसी कीवर्ड में है उस पर काम करना स्टोरी जैसे कीवर्ड, अ, निच पे मैंने चाहता कि होना चाहिए, क्योंकि मैं चाहता हूं कि मुझे अच्छे वाले कीवर्ड्स मिल जाए जिसपे बहुत अच्छा ट्रैफिक हो। तो 500 मिनिमम होना चाहिए। तो आप यहां पर देख रहे हो एक लाख दस हजार, साठ हजार, चालीस हजार, चालीस हजार, फिर तैंतीस हजार, सत्ताईस हजार। क्यों? क्योंकि मैंने 500 से ऊपर वाले कीवर्ड लिए। That is my first filter. अब सेकंड फिल्टर क्या है गाइस? केडी। केडी ऑब्वियस है, क्योंकि आप हमेशा जब एक नई वेबसाइट स्टार्ट करते हो तो आपकी वेबसाइट की अथॉरिटी बहुत ही कम होती है ना। क्यों कम होती है? क्योंकि आपका नया वेबसाइट है, आपकी वेबसाइट को अभी बहुत मेहनत करनी है तब जाके वो अपनी अथॉरिटी बढ़ाएगा। तो अभी आप सिर्फ उन्हीं कीवर्ड पे काम कर सकते हो अगर आपको ट्रैफिक अच्छा चाहिए तो, जिसमें कीवर्ड डिफिकल्टी कम हो। तो मैंने बाय डिफॉल्ट कीवर्ड डिफिकल्टी 29 तक रखा है, वेरी इजी वाले और इजी वाले। मैंने पॉसिबल भी नहीं लिया, मैंने वेरी इजी और इजी इसीलिए लिया है ताकि इन कीवर्ड्स में ना कोई भी नई साइट भी रैंक कर जाती है अगर उसमें क्वालिटी है तो। जैसे आप देख पा रहे हो वेरी इजी में क्या लिखा है, your chance to start ranking new pages, मतलब नया पेजेस कोई भी रैंक हो जाएगा 0 टू 14 वाले दो। लेकिन इजी में क्या है, you will need quality content focus on the keyword intent, मतलब आप स्टोरी वाले कीवर्ड को ना बस ऑप्टिमाइज कर दो अपने पेज में, अपनी वेबसाइट के अंदर आप रैंक करना शुरू हो जाओगे। तो इसे कहते हैं इजी एंड वेरी इजी। तो मैंने यहां पर 29 तक लिया है, आप देख रहे हो। तो मेरा यहां पर और फिल्टर लग गया, the second filter. Third filter में मैंने किया है कि मैं चाहता हूं कि वही कीवर्ड मिले जिसके अंदर हिंदी वर्ड हो। हिंदी याद रखो, क्योंकि मुझे हिंदी वाली जनता को टारगेट करना है। रीजन बीइंग ये और इजी होती है आराम से रैंक करने के लिए, और इस टाइप की जनता भी बहुत ज्यादा है दोस्त। आप देखो ना कि इतना फिल्टर लगाने के बाद भी एक मिलियन, वन मिलियन का ट्रैफिक है। तो that is the second most important keyword जो कि मैंने यहां पर लिया है। एनी लगा के करना, हिंदी लगा देना, अप्लाई कर देना। आप अब हर कीवर्ड देखो जिसमें सिर्फ और सिर्फ हिंदी लिखा आएगा वही आपके सामने आएगा। लुक एट इट, ठीक है। अब ये जो एक्सक्लूड किया है ना गाइस, ये वो गंदे कीवर्ड्स हैं जो कि मैं नहीं चाहता कि आप उसको टारगेट करो या आप करना भी नहीं चाहोगे बिकॉज उसमें कोई अर्निंग नहीं होती है। आप देख लो क्या क्या है, मैं इसको मुंह से पढ़ना नहीं चाहूंगा, क्या पता मेरे इस पर्टिकुलर, अ, वीडियो के अंदर कोई स्ट्राइक वगैरह आ जाए। तो ये सारे जो कीवर्ड्स हैं जो कि बाय डिफॉल्ट आ रहे थे, लोग सर्च करते हैं, आप गूगल पे सर्च करते हो तो मैं क्या करूं, तो लोग करते हैं, लेकिन मुझे नहीं इन कीवर्ड्स पे काम करना, तो मैंने इनको एक्सक्लूड पर रख दिया है। 12 कीवर्ड है, इसकी भी अगर लिस्ट चाहिए तो टेलीग्राम चैनल पे जाओ और मैं आपको लिस्ट प्रोवाइड कर दूंगा, इसको अप्लाई कर दो। जैसे मैंने ये चार फिल्टर कर दिए गाइस, ये चार फिल्टर बहुत जरूरी है आप लोगों के लिए जानना, क्योंकि ये एक्सपीरियंस से आता है। ये कोई भी नया बंदा अगर काम करेगा तो उसके जहन में नहीं आएगा ये सारी चीजें, बट मैं आपको बता रहा हूं क्योंकि मैं एक्सपीरियंस से काम कर रहा हूं अपने रिसर्च को लाइफ टाइम करते हुए आया हूं, तो मुझे ये सारी चीजें मिली हैं, तभी मैं आप लोगों को दे पा रहा हूं। जैसे आप ये चार फिल्टर लगा दोगे ना गाइस, आपके पास ये सारे कीवर्ड्स आ गए। 392 कीवर्ड जो कि एक मिलियन का सर्च वॉल्यूम रखने की हिम्मत रखते हैं, लाइक दिस, आप देख रहे हो। अब मैंने सेकंड क्या किया, सेकंड ये किया, अब इसमें से मुझे काम करना स्टार्ट करना है। तो एग्जाम्पल के तौर पे, एग्जाम्पल मैंने यहां पर एक कीवर्ड ले लिया, short moral stories in Hindi, short moral stories in Hindi, जिसपे 21 का कीवर्ड डिफिकल्टी परसेंटेज है, जो कि बहुत अच्छा है क्योंकि इसमें मैं आसानी से रैंक कर पाऊंगा। ये इजी कीवर्ड में आता है, हालांकि ये तो और इजी कीवर्ड में, ये तो वेरी में आता है, लेकिन फिलहाल मैं आपको एक इजी भी दिखा देता हूं, short moral stories in Hindi. अगर मैं इसमें देखूं कौन कौन रैंक कर रहा है इंडिया में, तो मैं आपको दिखा दूंगा, तो यहां पर आपको दिख जाएगा short story lines dot com moral stories in Hindi, और इसको ही मैंने यहां पर ओपन कर रखा है आपके सामने, short story lines moral story in Hindi, right. आप देखो यहां पर eight best moral stories in Hindi for kids, नैतिक कहानियां, और यहां पर इन्होंने इसको लिखा है। देखो इंग्लिश और हिंदी दोनों का इस्तेमाल किया गया, मतलब जो कहानी है वो हिंदी में, बट बाकी सारे चीज इसने इंग्लिश में लिख रखी है, यू कैन सी दैट, ताकि दोनों ऑडियंस टारगेट हो जाए। अब जब मैंने इसको पढ़ना स्टार्ट किया तो मुझे यहां पर दिखा कि इसने चींटी और कबूतर की कहानी सुनाई, इमेज और फिर कहानी, इमेज कहानी, इमेज कहानी, और दूसरी फिर स्टार्ट होगी। शॉर्ट स्टोरी थी तो शॉर्ट में निपटा दिया पहला कहानी, आप देख रहे हो शॉर्ट में निपटा दिया। बस आज मैं आपको यही सिखाने वाला हूं डिटेल में, अभी तक डिटेल चल रही है तो आगे भी डिटेल चलेगी बहुत तगड़ी वाली। तो गाइस जल्दी से लाइक करो और कमेंट में कुछ प्यारा सा लिख दो, क्योंकि आज ये सेशन आपके लिए बहुत चांदी और सोना होने वाली है। बिलीव मी, लाइक कर दो वरना डिसलाइक करके चले जाना, आपकी मर्जी। अब जल्दी से मैं क्या करूंगा, मैं ये देखना चाहता हूं कि ये फर्स्ट पे रैंक कर रहा है, राइट, ये फर्स्ट पे रैंक कर रहा है। अभी अगर फर्स्ट पे रैंक कर रहा है ना, अगर मैंने इसकी क्वालिटी ले ली अपने पास या इससे ज्यादा कर दी, ये जितना भी दे पा रहा है, तो गाइज मैं हो सकता है टॉप टेन में क्या टॉप वन पे आ जाऊं, बट उसके लिए मुझे ये देखना पड़ेगा इसकी क्वालिटीज क्या क्या है। तो मैंने क्या किया, मैंने जल्दी से दूसरा टैब सेमरश का खोला और डोमेन ओवरव्यू पे काम करना शुरू कर दिया, जिसके अंदर मैंने इस यूआरएल को, इस यूआरएल को एज इट इज पेस्ट कर दिया और एग्जैक्ट यूआरएल को सर्च करके मैंने बताया कि सेमरश मुझे बताओ कि इस पेज को, ये जो रैंक हो रहा है, इस पेज को रैंक करने के लिए वो कौन सी कौन सी चीजें जरूरत पड़ी थी जिस वजह से ये फर्स्ट में रैंक कर रहा है इस कीवर्ड से। जिस कीवर्ड में कितना ट्रैफिक है दोस्त, इस कीवर्ड में थर्टी थ्री थाउजेंड का ट्रैफिक है, थर्टी थ्री थाउजेंड। तो जैसे मुझे पता लगा कि इस पे ये फर्स्ट पे रैंक कर रहा है, तो थर्टी थ्री में से ट्वेंटी एट पॉइंट सिक्स का ऑर्गेनिक ट्रैफिक तो इसको ही मिल रहा है, जो कि क्वाइट ऑब्वियस है ना, क्योंकि फर्स्ट पे रैंक कर रहा है तो इसको ही मिलना चाहिए। अब आप देखो कि ये पूरा का पूरा ऑलमोस्ट नाइंटी परसेंट ट्रैफिक यही ले जा रहा है। तो अब मुझे क्या करना है जल्दी से मैं बता देता हूं। इसके अलावा और मैंने क्या जाना, मैंने ये जाना कि मात्र सेवनटीन बैकलिंक्स है इस पर्टिकुलर पेज को, जिसके अंदर थर्टीन डिफरेंट डिफरेंट डोमेन से है और बाकी चार जो है उन्हीं में दूसरे पेजेस में बना दिया गया है। दैट इज नंबर वन। अब और क्या क्या देखने वाली चीज है वो देख लो गाइस। इसका ट्रैफिक भी अच्छा खासा जो है आराम से बढ़ता घटता रहता है, लेकिन रहता है ट्रैफिक, ऐसा नहीं कि खत्म हो गया। और ये अपने कीवर्ड्स पे कंटिन्यूअसली काम करा जा रहा है, जिस वजह से देखो टॉप थ्री तो हमेशा फिफ्टीन ट्वेंटी फोर कीवर्ड्स इसके रहते ही हैं, देखो, और ये कीवर्ड्स बढ़ाया जा रहा है अपने। अब यहां देखो ये कमाल की चीज है गाइस, यहां पर अगर आप देखोगे तो इस पर्टिकुलर पेज को कितना ट्रैफिक कौन से कौन से कीवर्ड से मिल रहा है, short moral stories in Hindi, Hindi story, small stories with moral values in Hindi, in keyword से सिर्फ पेज को रैंक मिल रहा है गाइस, इतने सारे कीवर्ड से। अगर मैं व्यू डिटेल करूंगा तो और भी आ जाएगा, लेकिन अभी उस डेप्थ में नहीं जा रहा हूं, मैं सिर्फ आपको समझा रहा हूं कि आपको क्या क्या करना है। तो ये सारे डिटेल जो है आप सेमरश से निकाल सकते हो, प्रो वर्जन इसका ले लो जल्दी से लिंक में क्लिक करके, वरना मैं इसको आपको टेलीग्राम चैनल पे भी दे दूंगा अगर आपने अपना प्रो वर्जन का 14 डेज का ट्रायल जो है ऑलरेडी फिनिश कर दिया, don't worry about it. But जो न्यू व्यूअर्स है इस चैनल पे जिन्होंने अभी तक Semrush का 14 डेज का फ्री ट्रायल नहीं लिया है, वो जल्दी से ले लो, ज्वाइन कर लो। तो ये था सेकंड। अब जैसे मुझे पता लगा ना कि इस वाले कहानी पे, इस पर्टिकुलर कीवर्ड पे भैया अच्छा खासा स्कोप है, short moral stories in Hindi, मैं फटाफट से चैट जीपीटी ओपन कर लिया और चैट जीपीटी को मैंने काम पे लगा दिया। अब देखो मैंने यहां पर कमांड्स क्या क्या दिए हैं, प्रॉम्प्ट्स क्या क्या दिए हैं, जिस प्रॉम्प्ट्स का इस्तेमाल आप भी करोगे और बैठे बैठे कॉपी पेस्ट मेथड से आप अपना काम चला लोगे। आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, आपको सोचने की जरूरत नहीं है, बस आपको एक एंटरप्रेन्योरशिप माइंडसेट आना चाहिए कि टूल्स को कैसे काम में लगाया जाता है, खुद को नहीं, खुद का सिर्फ दिमाग चलना चाहिए। अब यहां पर बहुत सारे कमांड है इसमें जो मैंने दिए हैं बैक टू बैक, कैसे सीख लो। मैंने सबसे पहले इसको दिया write a short motivational story with fall down, come back, twist, emotions, morality in 700 words. मतलब एक मोटिवेशनल स्टोरी लिखो। अगर मैं सिर्फ लिखता मोटिवेशनल स्टोरी लिखो, वो अपने आप से लिख देता, बट मैं चाहता हूं कि मैं अपनी creativity डालूं। मैंने कहा है कि फॉल डाउन होना चाहिए, मतलब बंदे की लाइफ में कोई फॉल आया है, गिरावट आया है, फिर उसने एकदम से कम बैक किया, उसका ट्विस्ट क्या रहा होगा, इमोशंस डालो उसके अंदर कि लोग एकदम सहम जाए, यार वाओ what a thing यार, मतलब बंदी ने क्या काम किया, बंदे ने क्या काम किया। और फिर लास्ट में मोरालिटी कि मॉरल ऑफ द स्टोरी क्या रहेगी वो भी बताना। और ये सारा होगा 700 वर्ड्स में। 700 वर्ड्स जो होता है ये एक शॉर्ट स्टोरी मानी जाती है, क्योंकि पांच पांच हजार दस दस हजार वर्ड के जो है लॉन्ग स्टोरी होती है, but 700 word is a short story. अब इसने मुझे एक बढ़िया सा 700 वर्ड्स में ना स्टोरी लिख के दे दिया, आप देख सकते हो। मैंने इसको पढ़ा है and I got to know all the things जो कि मैंने यहां पर बताया है कि मुझे ये सारी चीजें चाहिए और ये सारी चीजें इसमें मिल गई है मुझे, and I am so quite happy. आप अगर चाहो तो इसको पॉज करके पढ़ सकते हो और आप खुद डिसाइड कर लो कि क्या मैंने सही एक स्टोरी निकाली है या नहीं निकाली। आप यहां पर देख सकते हो, पॉज कर करके आप देख सकते हो। मैं आपके लिए डाउन कर रहा हूं ताकि आप इस सब चीज को देख सकते हो। अब मैंने क्या किया, माई स्टोरी इज रेडी, मेरा स्टोरी रेडी है, लेकिन अब मैं स्टोरी में इस टाइप के इमेजेस कहां से लाऊंगा? क्या मैं गूगल से लाऊंगा? बिल्कुल भी नहीं। मैंने इसके लिए इसका सहारा लिया, which is my Midjourney. Guys, Midjourney में मैं क्या करता हूं, मैं सिंपल जाता हूं, अपना टेक्स्ट यहां पर लिखता हूं फॉरवर्ड स्लैश इमेजिन करके, और मैं इसको जो भी प्रॉम्प्ट देता हूं कि भैया मुझे इस टाइप की इमेजेस चाहिए, वो मुझे उस टाइप की इमेजेस निकाल के दे देता है। बट मुझे किस टाइप की इमेजेस चाहिए ये मुझे कैसे पता लगेगा? मैंने ये भी चैट जीपीटी को बोल दिया, भाई करके दो, मैं नहीं करूंगा, आप करके दो। फिर इसने मुझे क्या दिया आप देख लो। मैंने यहां पर लिख दिया एक और prompt, please create scenes for images of the above story in extremely detailed way. ध्यान से सुनो, अब इसने क्या किया, मुझे सीन बना के देना शुरू कर दिया। सीन वन क्या होना चाहिए, मियां गिरी कैसे। The sun was shining brightly as Mia stepped into the field, she could feel the excitement bubbling up inside her. This was her chance to shine. She took a deep breath and ran out onto the field ready to play her best game ever. तो ये एक सीन बना दिया इसने। अब इस सीन को मैंने यहां से कॉपी किया और मैं अपने डिस्कॉर्ड सर्वर में आया और मैं यहां पर आपको दिखा रहा हूं कि ये सीन मैंने कब बनाया और कैसे बनाया। जस्ट लुक एट इट, मैं आपको दिखा रहा हूं। अम, ये रहा गाइस, ये वो सीन है जो कि मैंने एज इट इज बनाया। देखो यहां पर देखो, the sun was shining brightly was Mia stepped into the field, she could feel the excitement bubbling up inside her, this was her chance to shine, she took वगैरह। मैंने एज इट इज दे दिया और इसने मुझे चार इमेज बना के दे दिए और इन चार में से ये फर्स्ट इमेज जो है मैंने आपके सामने यहां पर लिया है। लुक एट इट, कितना रियलिस्टिक चीज चल रही है गाइज। इसने मुझे स्टोरी भी दिया और सीन भी बताता हुआ चल रहा है। But she was sprinting down the field, something went wrong, stumbled over her own fell feet, fell hard onto the ground. मतलब फिर वो गिर गई, ऐसा भी कुछ हुआ, फिर वो गिर गई, तो वो गिर गई वाला सीन यहाँ पर है। मैंने ये चीज यहाँ पर लिया क्योंकि इसने जो सीन दिया था उस सीन के अकॉर्डिंग ये बन के आया था, मैंने उसको यहाँ से ले लिया। लुक एट इट, ये मेरे इस स्टोरी का पढ़ा। देखो अगर आपने पढ़ा तो कि suffered a terrible injury during a game, she fell down hard and had to be rushed to the hospital. तो वो गिर गई बहुत तेजी से और लोग हंसने लगे, मतलब लोग ऐसे पीछे थे, वो बहुत अशेम्ड फील कर रही थी। तो ये सारी चीजें यहाँ पर आ गई। फिर देखो डॉक्टर के पास ले जाया जा रहा है, ये भी मैंने यहीं से निकाला, डॉक्टर के पास ले जाया जा रहा है कैसे, लुक एट इट, यहाँ से निकाला मैंने, मैंने एज इट इज वही दिया जो कि मुझे चैट जीपीटी ने एज अ सीन दिया था। तो देख रहे हो गाइस, हर चीज एआई की मदद से आज की डेट में पॉसिबल है और मैं आपको ए टू जेड चीजें डिटेल में दिए जा रहा हूँ। जैसे ही ये स्टोरी मेरी कंप्लीट हो जाएगी, अभी तो कंप्लीट नहीं हुई है, मैं इसकी इमेजेस भी निकाल रहा हूँ और इसको और भी बढ़ा रहा हूँ। अभी हिंदी में था, कीवर्ड मेरा क्या था गाइस, हिंदी में। अब ये हिंदी चीज कैसे आई, आप बोलोगे सर ये हिंदी में कैसे आया, तो उसकी भी टेंशन मत लो, मैंने यहाँ पर भी कमांड रेडी रखे हैं। मैंने जैसे ही सीन्स बनवा लिए, क्योंकि सीन्स अगर मैं हिंदी में बनवाता तो डिस्कॉर्ड सर्वर मतलब मिड जर्नी मेरे लिए उतना अच्छा काम नहीं करता, तो मैंने इसका सीन पहले बनवा लिया। अब मैंने इसको बोला कि इसको मुझे कन्वर्ट करके दे हिंदी में। उसके लिए मैंने यहाँ पर लिखा है convert it in extremely easy Hindi language for 8 year old kids, और वो कंटेंट मैंने यहाँ पर दे दिया। जैसे मैंने वो कंटेंट दे दिया गाइस, आप देखो कि उसने मुझे हिंदी में इसको कन्वर्ट करके दे दिया। लेकिन अब मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि ये फ्री वर्जन है, फ्री वर्जन में आप उतना अच्छा उम्मीद मत रखना कि आपको कन्वर्ट करके जो दे रहा है वो बिल्कुल एक्यूरेट है। आप अगर इसको प्रीमियम कर लोगे, जो कि मैंने भी अभी तक नहीं किया है, मैं करने वाला हूँ एक दो दिन के अंदर, क्योंकि मुझे इसकी जो रियल पोटेंशियल है वो मुझे प्रीमियम पे ही मिलने वाली है, और जब मैं इस पे काम स्टार्ट करूँगा तो मेरा प्रीमियम ही होने वाला है। बट अभी आप फ्री में भी कर सकते हो जब तक आप अफोर्ड नहीं कर पा रहे हो इसको, डोंट वरी अबाउट इट। तो अब आप क्या करोगे, इसने हिंदी में लिख के दे दिया, अब आपको हिंदी में यहाँ से स्टोरी लेनी है और इंग्लिश में यहाँ से सीन लेना है, और मिड जर्नी जो कि एक प्रीमियम सॉफ्टवेयर है, मतलब मैं ये नहीं बोलूँगा कि वो 100% फ्री है, बट इस टाइप के काम के लिए ये एक्सट्रीमली अफोर्डेबल है। इतना अफोर्डेबल है कि आप यकीन नहीं मानोगे, दस डॉलर में आप पूरी की पूरी स्टोरी जो है कम से कम 5 6 10 बार लिखवा सकते हो। और अगर वो स्टोरियां चल गई तो गाइस आप मिड जर्नी को पता नहीं कितनी बार ऐसे दस डॉलर आप पे कर दोगे। तो यही रीजन था मैंने आपको जो समझाने की कोशिश की, और यहाँ से इन दोनों से मेरा जो स्टोरी है वो कंप्लीट होना शुरू हो जाता है। यहाँ से मैं बहुत सारी स्टोरियाँ बना सकता हूँ। अब आते हैं मेन गेम पे, वो है कि स्टोरी चलो मेरी कंप्लीट हो गई। यहाँ पर मेरी एक मोटिवेशनल स्टोरी जो है यहाँ पर बच्चों के लिए कंप्लीट हो गई। अब मुझे क्या करना है गाइस, अब जो आपको करना है ना वो ध्यान से सुनो। सबसे पहले आपको इस स्टोरी को अपने कंपेटिटर के साथ जो है वो कंपीट करना है। तो आपको ये देखना है मुझे इसको हराना है जो कि फर्स्ट में रैंक कर रहा है, इस कीवर्ड पे फर्स्ट पे। तो ये क्या क्या कर रहा है, इसने सबसे पहले स्टार्ट ही किया the latest best moral stories in Hindi. देख रहे हो कीवर्ड स्टफिंग जो है ये सबसे ज्यादा यहाँ पर फोकस कर रहा है, मॉरल स्टोरीज, मॉरल स्टोरीज। आप ये सारी चीजों का ध्यान रखोगे, हिंदी स्टोरीज फॉर किड्स। तो इसने इंग्लिश में इसलिए लिखा है ताकि ये कीवर्ड स्टफिंग कर पाए। ये अपने मेन टाइटल में भी कीवर्ड स्टफिंग कर रहा है, यूआरएल पे भी कीवर्ड स्टफिंग कर रहा है, तभी ये रैंक कर पा रहा है। और इसके अलावा ये अच्छा खासा यहाँ पर टेबल ऑफ कंटेंट भी दे रहा है, जिसके अंदर भी आप देख रहे हो यहाँ पर आ रहा है आपका कीवर्ड।
जो कि जिसपे हम रैंक करने वाले हैं। और कौन से कौन से कीवर्ड पर रैंक कर रहा है वो भी देख लो। तो डिटेल में अगर जाएंगे तो ये सारे कीवर्ड्स हैं। अगर मैं व्यू डिटेल करूंगा तो शायद पता लगेगा कि 649 और ऐसे छोटे मोटे कीवर्ड्स हैं जिनपे ये रैंक करा पा रहा है। दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। लेकिन उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है मुझे ये पता करना है कि इसका बैकलिंक क्या है, क्योंकि मैं ये सारी जो चीजें हैं जो कि मेरे ऑन पेज में है वो तो सारे मेरे कंट्रोल में है, मैं कर दूंगा। लेकिन अगर मुझे पता लग जाए ना इसके पास बैकलिंक जो है ये कहां कहां से आ रहे हैं, मुझे सिर्फ उसको कॉपी पेस्ट करना है and your detail is here. Guys ये रहा वो डिटेल कि इसने कहां कहां से इस पेज के लिए बैकलिंक बनाए हैं। तो टोटल 17 बैकलिंक्स हैं जो कि इसने बनाए हैं, आप देख रहे हो। ये रहा वो पेज जहां से वो बैकलिंक ले रहा है और ये रहा वो पेज जिसके लिए ले रहा है, देख रहे हो। अब इसने खुद का भी इंटरनल लिंकिंग किया तो उसको बैकलिंक काउंट कर लिया गया और ये रहा वो पेज। सारे पेज तो सेम रहेंगे बिकॉज ऑफ कोर्स मैंने इसके लिए बैकलिंक बनाया। अब देखो ये अल्ट्रा बैकलिंक्स डॉट कॉम, यहां पर जाओ और पता लगाओ कि यहां पर आप कैसे बैकलिंक बना सकते हो। ये रहा, यहां से बैकलिंक इसने कैसे बनाया, आप जल्दी से जाओ और बैकलिंक बना लो। फिर इसने यहां से कैसे बैकलिंक बनाया, आप यहां पर जाओ और बैकलिंक जल्दी से बना लो। अगर आपके पास प्रो ट्रायल है तो ये सारी चीजें आप निकाल के एक ही बार में रख दो, 14 दिन के अंदर काम खत्म करो और अपना अपना बैकलिंक बनाना शुरू कर दो। गाइस ये रहा हिंदी न्यूज प्रो, इस पे भी जाओ, पता करो बैकलिंक कैसे बनाया, आप भी बैकलिंक बना लो। बैकलिंक बना लोगे तो ऑन पेज ऑप्टिमाइजेशन तो कोई बड़ी बात है ही नहीं, उसको तो हम आराम से कर लेंगे। बस बैकलिंक कैसे बन रहे हैं ये फोकस कर लो और कहां कहां से बन रहे हैं, आपका काम हो जाएगा। तो अगर आपको चाहिए कि मैं ये भी आपको बैकलिंक की पूरी रिपोर्ट जो है टेलीग्राम पे दे दूं तो मैं देने के लिए रेडी हूं, लेकिन टेलीग्राम उसके लिए फटाफट से ज्वाइन करो, क्योंकि आने वाले सारे वीडियोस में भी जितने भी ये रिसोर्सेज की जरूरत पड़ेगी आपको वो सारे मैं प्रोवाइड कर दूंगा, डोंट वरी। तो यहां से आप अपने जो फर्स्ट पे रैंक कर रहा है उसका बैकलिंक पता कर लो, क्योंकि ऑन पेज तो हम उसकी वेबसाइट में जाके ही पता कर लेंगे, यहां पर देख लेंगे, लेकिन बैकलिंक नहीं पता कर पाते हैं। बैकलिंक के लिए हमें ऐसे प्रीमियम टूल्स की ही जरूरत पड़ती है, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी जो है टेलीग्राम चैनल पे दे दिया है। So you not need to worry about it. तो जल्दी से ज्वाइन करो और ये सारा ले लो। सो गाइस आप ये भी देख लो कि इसके साइट में जो एडसेंस के जो एड्स चल रहे हैं वो कैसे चल रहे हैं, ताकि आपको पता लग जाए कि अर्निंग जो है वो कैसे होने वाली है। अब मैं आपको दिखा रहा हूं। तो गाइस देखो ये एड चल रही है, एड्स बाय गूगल, गूगल का विज्ञापन है। तो यहां पर अच्छे खासे एड्स चलते हैं, आप यकीन मानो ये सारा एड है किड्स प्ले स्कूल इन गुड़गांव, क्योंकि ये किड्स के लिए एक पर्टिकुलर पेज है। लेकिन मैं हूं तो यहां पर आप देखो सेमरश का भी एड चल रहा है, क्योंकि मैं डिजिटल मार्केटर एज आया हूं, तो कीवर्ड पे भी चल रहा है और किड्स को टारगेट करने वाले एड्स भी चल रहे हैं। इतने सारे एड्स चल रहे हैं तो डेफिनेटली आपको पता है कि यहां से आप अर्निंग तो होने वाली है। आपको सिर्फ और सिर्फ ये फोकस करना है कि किस तरीके से मैं इस स्टोरी वाले जो जॉनर में है ट्रैफिक लाऊंगा, और उसके सारे तरीके मैंने आप लोगों को डिटेल में बता दिए हैं। इतने डिटेल में तो शायद आपको आज तक कभी कोई वीडियो मिला ही नहीं होगा।
सो गाइस, कैसा लगा आज का प्रैक्टिकल, जिसके अंदर मैंने डिटेल में हर एक चीज परत दर परत खोल के आप लोगों को दे दिया है। क्या अभी आप नहीं करने वाले? अगर नहीं करने वाले हो ना, तो मान लो आपकी भगवान भी अगर आपके पास आ जाते हैं और तथास्तु बोलते हैं कि बेटा तेरे साथ ये होने वाला है, तो आप बोलोगे ठीक है कर लेंगे। नहीं, ये वाला एटीट्यूड नहीं रखना है, ठीक है। तो अब मैंने जो आपको बता दिया है, बस अब उसको सुन लो कि उसको फर्दर क्या करने वाले हो। देखो प्रैक्टिकल तो मैंने आप लोगों को अपने स्क्रीन पे जाके बता दिया है, लेकिन उस प्रैक्टिकल को करने के लिए एक जो थ्योरी है ना वो तो सुन लो यार, थोड़ा पेशेंस रखो। अब मैं आपको बता रहा हूं क्या करना है। देखो मैंने आपको जो कीवर्ड की लिस्ट दी है, फटाफट से सुन लो। कीवर्ड लिस्ट जो है टेलीग्राम पे पहुंच गया है गाइस, मैं बार बार बोल रहा हूं टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, टेलीग्राम पे पहुंच गया है। इस कीवर्ड लिस्ट पे आपको 300 समथिंग आपको कीवर्ड्स मिलने वाले हैं, मिल गए हैं, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, इसमें से डेली एक कीवर्ड, डेली वन कीवर्ड, इस पे आप अपना काम, अपना स्टोरी बनाना शुरू कर दो। अब इस स्टोरी को आप पब्लिश करो अपने ब्लॉग में जाके, और उस पे जो करना है वो ध्यान से सुनो, उस पे क्या करना है। जब इसको आप अपने ब्लॉग में जाके पब्लिश करोगे, आपको बस एक चीज का ध्यान रखना है कि आपके जो कीवर्ड्स हैं वो कीवर्ड्स आप इंग्लिश में यूज करोगे, क्योंकि गूगल पे अभी तक जितने भी कीवर्ड लिस्ट हमने निकाले हैं उसमें कहीं पर भी हिंदी फॉन्ट में कुछ सर्च हुआ ऐसा देखा आपको नहीं ना, तो आपको इंग्लिश में लिखना है, जैसे कि motivational kids story in Hindi. उसने भले ही हिंदी में मांगा है लेकिन खुद लिखा है उसने इंग्लिश में। आपको ये वाले कीवर्ड को, मतलब उस टाइम पे जिस पे काम कर रहे हो उस कीवर्ड को आपको इंग्लिश में लिखना है इस तरीके से, और इसको अच्छा खासा ऑन पेज ऑप्टिमाइजेशन इसका करना है। आप ध्यान से सुनो, अगर आप इसका ऑन पेज ऑप्टिमाइजेशन करोगे तो आप मान लो कि आपका 50% का काम तो यही हो गया, बाकी 50% उसके लिए मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता दिया कि बाकी 50% के लिए आप जल्दी से बैक लिंक्स जो है अपने कंपेटिटर्स के, उनके बैकलिंक्स प्रोफाइल को डाउनलोड कर लो। जैसे आप डाउनलोड कर लोगे, प्रो वर्जन के लिए मैंने नीचे लिंक दे दिया है, क्योंकि आप मुझे नहीं पता ना कि आपको किसका किसका प्रोफाइल चाहिए, मैं किसी एक का निकाल के दे सकता हूं। बट अगर आपके पास 300 कीवर्ड लिस्ट है, हर कीवर्ड लिस्ट पे कोई ना कोई कंपेटिटर जरूर होगा जिसका आपको लिस्ट चाहिए होगा, तो मैं इतने सारे निकाल के नहीं दे सकता, इसलिए आपको Semrush का प्रो वर्जन चाहिए होगा। तो Semrush का प्रो वर्जन का एक बार 14 डेज का ट्रायल ले लो, और उसी 14 डेज के अंदर अपने सारे कीवर्ड लिस्ट के ना अपने कंपेटिटर के बैकलिंक प्रोफाइल निकाल लो कि वो कहां का बैकलिंक बना रहा है। देखो जैसे आपने ऑन पेज कर लिया तो आपका 50% काम वही हो गया, बाकी के 30% आपके बैकलिंक से हो जाएंगे। यस, बाकी के 30% आपके बैकलिंक से हो जाएंगे। अब आप बोलोगे 20% का क्या करना है? गाइस ये 20% किसी के हाथ में नहीं है, ये गूगल डिसाइड करता है, या गूगल के एल्गोरिथम जो कि इतने हिडन है जो आज तक कोई नहीं क्रैक पाया, ये 20% कौन से है जिसके अंदर आपके पूरे वेबसाइट का स्ट्रक्चर होता है, सीलो स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, आपका पिलर कंटेंट होता है, इन सब चीजों पे डिपेंड होता है। जैसे कि आपके इमेजेस होते हैं उससे भी ट्रैफिक आता है, उस पर भी डिपेंड होता है। बट ये इतने माइन्यूट है कि अगर आप इन सबको अगर आप अचीव करने बैठ जाओ ना, तो आप तो अपना पूरा सर खपा दोगे, टाइम खपा दोगे, आप बर्बाद हो जाओगे। मैं कह रहा हूं ये 20% छोड़ दो, आप सिर्फ on page optimisation, on page इसको ध्यान रखो और प्लस बैकलिंक का ध्यान रखो। दोनों का तरीका मैंने आपको सिखा दिया है। गाइज आप यकीन मानो आप सोने की खदान पे बैठे हो स्टोरी निच, क्योंकि इस पे 300 कीवर्ड है, इस 300 कीवर्ड पे काम कर लो, 300 प्लस है, काम कर लो। आप देखना एक साल का काम है ना, क्योंकि अगर हर दिन का भी एक पकड़ते हो तो आप मान के चलो आपके 365 दिन साल के होते हैं, तो आप पूरे साल में इसको कवर कर लोगे। एक बार पूरे साल में कवर कर लिया ना, तो उस पूरे साल तो आपका जितना ट्रैफिक आया ही आया, लेकिन आपको आने वाले 2 से 5 साल तक आपको बैठे बैठे अर्निंग देके जाएगा, that is for sure.
एडसेंस अप्रूव गूगल का बाप भी देगा, so you not need to worry about it, बस आपको इस पे फोकस करना है। This is what I can maximum do for you. यही था जो कि मैक्सिमम आप लोगों को मैं बता सकता हूं। इसके अलावा आप देख ही रहे हो कि मेरे मार्गदर्शन सीरीज के अंदर बैक टू बैक जो वीडियोस आ रहे हैं वो आप लोगों को सिर्फ यार मार्गदर्शन करने के लिए आ रहे हैं। आप लोगों का हाथ पकड़ के मुंह में स्पून फीडिंग तो मैं कर नहीं सकता, मैं आप लोगों के लिए ब्लॉग तो लिख के दे नहीं सकता, मैं आप लोगों के वर्डप्रेस में घुस के सारा ऑप्टिमाइजेशन कर तो नहीं सकता। तो गाइस मेरा मार्गदर्शन का रोल है, जैसे कि भगवान या कोई गुरु होते हैं, उनका मेन काम क्या होता है कि वो रहा आपका मंजिल, उसमें जाते वक्त आपको ये रोड़े पड़ेंगे, बस इसको ऐसे ऐसे हटा देना, पहुंच जाओगे। तो गाइस क्या मैं आपको हाथ पकड़ के ले जाऊंगा और आपके लिए सारे वो रास्ते के जो पत्थर कंकड़ है उन्हें हटाऊंगा? नहीं ना, वो आप खुद ही करोगे। तो गुरु का जो रोल होता है ना, जो एक मेंटरशिप का काम होता है ना, वो होता है सिर्फ सही राह दिखाना। क्योंकि मुझे ऐसे ऐसे वाहियात कमेंट्स आ रहे हैं, मैं उनको इग्नोर करते हुए आगे बढ़ रहा हूं। मैं खासकर उन लोगों के लिए आगे बढ़ रहा हूं गाइस जिनको इसकी जरूरत है, जिनको जस्ट दो चार बैड कमेंट की वजह से मैं अपने उन साथियों का मतलब उनके लिए वीडियो बनाना बंद कर दूं जो कि एक्चुअली में डिजर्व करते हैं। तो गाइस वो तो जीत गए ना, मैं उनको जीतने नहीं दूंगा। तो गाइस प्लीज आप लोगों का हेल्प चाहिए होगा मुझे इस टाइम पे, आप लोगों की सहायता चाहिए। जैसे जिस मोटिवेशन से मैं काम कर रहा हूं, जिस एनर्जी के साथ मैं काम कर रहा हूं, ये डूबने मत देना दोस्तों। लाइक कमेंट शेयर ये बहुत जरूरी होता है आप लोगों की तरफ से। मुझे इस टाइप के रिसर्चेस को दिन रात बैठ के, मैं रात के दो दो तीन तीन बजे तक रिसर्च करता हूं, सुबह सात बजे उठ के आप लोगों के लिए वीडियो बनाना शुरू कर देता हूं गाइज। ऐसा ऐसा चल रहा है मेरा रूटीन। अगर आप इसको वैल्यू नहीं कर रहे हो तो आप मान लो गाइज कि आप क्या बोलूं, ठीक है। तो प्लीज लाइक कमेंट शेयर, मैं हकदार हूं। तो अगर आपको लग रहा है कि वैल्यूएबल है तो गाइस जरूर करना। बाकी मुझे इजाजत दो, मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए guys have a nice day, bye and यूं ही मुस्कुराते रहिए।